इस फिल्म की शुरुआत होती है साल 1971 में। रोड आइलैंड की हैरिसविली जगह पर एक परिवार अपने नए फार्म हाउस में रहने आया होता है। परिवार में पिता रॉजर और मां कैरलिन की पांच बेटियां होती हैं, जिनका नाम एंड्रिया, नैन्सी, क्रिस्टीन, सिंडी और अप्रैल होता है। रॉजर अपने डॉगी सैडी को अंदर लाता है, पर डॉगी काफी डरा हुआ अंदर घर की ओर नहीं आता। फिर पूरा परिवार अपने नए घर को सजाने में लग जाते हैं। शाम होते होते सभी लड़कियां क्लैप क्लैप नाम का खेल खेलने लगती है। इसी खेल के दौरान नैन्सी और क्रिस्टीन के द्वारा एक सेलर डोर का दरवाजा टूट जाता है जो बोर्ड से कवर होता है। रॉजर उन बोर्ड को खोलकर नीचे बेसमेंट की ओर बढ़ता है, जहां उसे कई सारे सामान पहले से ही मौजूद मिलते हैं, जिन्हें वो सुबह अच्छे से देखने का सोचता है। वहीं बाहर चेन से बंधा सैडी बार बार कैरलिन को देख भौंके जा रहा होता है। अगले दिन जब कैरलिन उठती है तो उसके पैर पर कुछ निशान बना होता है और बच्चों को पूछने पर वो बताते हैं कि ठंड काफी है और उन्हें अपने कमरे से स्मेल आ रही है, मानो जैसे कोई मर गया। कैरलिन फिर घड़ी में समय को भी देखती है जो ठीक तीन बजकर सात बजे रुकी हुई होती है। वहीं बेसमेंट में रॉजर सामानों को देख रहा होता है जो कई सारे होते हैं। कैरलिन की नजर एक और घड़ी पर पड़ती है जिसका समय भी तीन बजकर सात मिनट पर रुका हुआ होता है। ये सभी बातें कैरलिन अपने हस्बैंड रॉजर को बताती है और कि कैसे उसके पैर पर भी एक निशान बन चुका है। वहीं अप्रैल अपने डॉगी को देखने बाहर जा रही होती है कि तभी वो चिल्लाने लगती है। कैरलिन और रॉजर जब बाहर आते हैं तो उन्हें अपना डॉगी सैडी वहाँ मरा हुआ मिलता है। फिर हमें वॉरेन हाउस को दिखाया जाता है जहाँ एक डिटेक्टिव एनाबेल डॉल की जानकारी की पूछताछ करने के लिए आया होता है अपने आर्टिकल के लिए। एड उन्हें समझाता है कि इस गुड़िया पर एक बेहद ताकतवर शैतान हावी है और खुद पर हावी होने के लिए वो उन्हें काफी सावधानी बरतनी पड़ती है। लेकिन एड और लॉरेन की बेटी वहाँ चुपके से उन्हें देख रही होती है, जिस पर एड अपनी बेटी को यहाँ की चीजों को छूने से मना करता है। एड और लॉरेन का परिवार काफी खुशमिसाल किस्म का होता है। हालांकि कई लोग उनके करे काम को लेकर सहमत नहीं होते हैं कि ये असलियत है या दिखावा। वहीं रॉजर और कैरलिन के घर पर वो अपने डॉगी को दफना चुके होते हैं, लेकिन घड़ी एक बार फिर तीन सात पर रुक जाती है और क्रिस्टीन सो रही होती है तो कोई अचानक उसका पैर खींचने लगता है। क्रिस्टीन को लगता है कि नैन्सी उसके साथ मजाक कर रही है। वहीं रॉजर को अचानक से किसी दरवाजे की आवाज सुनाई देती है जो बार बार आवाज कर रहा होता है। सभी दरवाजों को देखने पर पता चलता है कि वो किसी हवा का काम होता है। रॉजर को फिर ऊपर से ठक ठक की आवाज सुनाई देती है। जैसे ही वो ऊपर की ओर बढ़ता है तो सामने उसकी बेटी एंड्रिया को देख वो घबरा जाता है। एंड्रिया अपने डैड से कहती है कि सिंडी स्लीप वॉक करके उसके कमरे में आ गई है और अपने सिर अलमारी में ठोक रही है। रॉजर अपनी बेटी सिंडी को लेकर उसे उसके कमरे में फिर सुलाने ले जाता है। अगले दिन रॉजर को कैरलिन के पीछे एक और खरोच का निशान दिखता है कि आखिर ये आया कैसे, और अपनी बीवी को ये किसी डॉक्टर को दिखाने को कहता है। रॉजर जब बाहर आता है तो उसे नीचे एक चिड़िया मरी हुई मिलती है अपने गार्डन में। अपने बच्चों को स्कूल बस तक छोड़कर कैरलिन जब अंदर आती है तो वो अप्रैल को किसी से बात करते हुए देखती है, लेकिन जैसे ही कैरलिन अंदर जाती है तो वहाँ कोई नहीं होता। अप्रैल कहने लगती है कि वो अपने नए दोस्त रॉरी से बात कर रही है और अगर वो उसे देखना चाहते हैं तो उन्हें इस खिलौने की मदद से उसे देख सकते हैं। कैरलिन खिलौनों को देखते देखते उसे फिर कोई नजर आने लगता है और तभी अप्रैल अपनी मॉम को डरा देती है।
अप्रैल के कहने पर कैरलिन फिर अपनी बेटी के साथ क्लैप क्लैप खेलने लग जाती है और धीरे धीरे करके वो सीधा एंड्रिया के रूम में आ जाती है। एंड्रिया के कमरे की अलमारी जब अपने आप खुलने लगती है तो कैरलिन को लगता है कि अप्रैल वहीं छुपी होगी, तो वो अपनी बेटी को थर्ड क्लैप बजाने को कहती है और तभी अलमारी के अंदर से कोई हाथ निकाल कर क्लैप करने लग जाता है। कैरलिन फिर अलमारी को देखने लगती है कि तभी उसे उसके अंदर कोई भी नहीं मिलता। ये देखने के बाद तो कैरलिन भी हैरान होती है और तभी पीछे से अप्रैल आ जाती है जो किसी और कमरे में छुपी हुई थी। कैरलिन को तो समझ ही नहीं आ रहा होता है कि आखिर ये मुमकिन कैसे है। उसी रात एक बार फिर क्रिस्टीन के पैर को कोई खींचने लगता है तो उसे लगता है कि नैन्सी मजाक कर रही है कि तभी कोई उसके पैर को जोर की खींचता है। ये देख क्रिस्टीन पूरी डर जाती है। कुछ देर बाद क्रिस्टीन को दरवाजे के पीछे खड़ा हुआ दिखता है जो उसी को देख रहा होता है। नैन्सी जब उठती है तो उसे वहाँ कोई नहीं दिखता तो वो दरवाजे के पास देखने चले जाती है। क्रिस्टीन कहती है कि वो ठीक तुम्हारे पीछे खड़ा है और तभी दरवाजा अपने आप ही बंद हो जाता है। उनको चिल्लाता हुआ देख सभी जाग जाते हैं। क्रिस्टीन कहती है कि दरवाजे के पीछे कोई था जिसने धमकी दी कि वो उसके परिवार को जान से मार डालेगा। अगले दिन फिर एड और लॉरेन को किसी जगह की जांच के लिए भेजा जाता है। हालांकि उस घर पर कोई भी परेशानी नहीं होती सिवाय इसके कि वो अपने पाइप की आवाजों को सुन डरे हुए होते हैं। वहीं कैरलिन के शरीर पर और कई सारे निशान आ चुके होते हैं। कैरलिन को अपने बच्चों को खेलने की आवाज सुनाई दे रही होती है, लेकिन जब वो वहां जाती है तो उनके बच्चे तो सो रहे होते हैं और तभी एक जोर की आवाज होती है जो कैरलिन को नीचे सभी तस्वीरें अपने आप गिरते हुए दिखती हैं। कैरलिन फिर सभी लाइट को जलाकर देखने लगती है कि कौन है और तभी पीछे बेसमेंट का दरवाजा अपने आप खुलने लगता है। कैरलिन जब नीचे देखने जाती है तो बल्ब अपने आप ही हिल रहा होता है और कहने लगती है कि जो कोई भी नीचे है वो उसे बंद करने जा रही है कि तभी दरवाजा सटैक से बंद होता है और कैरलिन नीचे गिरी चली जाती है और कुछ देर बाद ही कोई कोने से बॉल फेंकता है। ये देख मानो कैरलिन के तो होश ही उड़ चुके होते हैं। तभी किसी बच्चे की हंसने की आवाज को सुन कैरलिन जोर की भागती है। कैरलिन फिर मैचिस बॉक्स के जरिए नीचे को देखने लगती है और कोई बच्ची उसे पूछती है कि क्या तुम मेरे साथ लुका छुपी खेलोगी और तभी कोई पीछे से क्लैप क्लैप करता है। कैरलिन फिर दरवाजे को जोर की खोलने की कोशिश करती है पर कोई भी उसकी आवाजों को सुन नहीं पा रहा होता है। वहीं एंड्रिया के कमरे में एक बार फिर सिंडी नींद में चलते हुए आ जाती है तो एंड्रिया उसे अपने बेड पर ही सुलाने लग जाती है, लेकिन अलमारी से फिर भी आवाज हो रही होती है। एंड्रिया फिर धीरे धीरे जाकर उस अलमारी को तेजी से खोलती है, लेकिन पीछे सिंडी को अलमारी के ऊपर कुछ दिख जाता है। जैसे ही एंड्रिया ऊपर देखती है तो वहाँ एक चुड़ैल बैठी हुई होती है जो सीधा उसके ऊपर कूद जाती है। इतने में रॉजर भी घर वापस आ जाता है जो कैरलिन को बचाकर ऊपर की ओर देखने जाता है। रॉजर को तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता है कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। वहीं एड और लॉरेन जर्नलिस्ट को मैरिस के केस के बारे में बता रहे होते हैं जिसको हमने फर्स्ट पार्ट में the none में देखा था। इन्हीं ऑडियंस में कैरलिन भी बैठी हुई होती है जो एड और लॉरेन को बताती है कि उनके घर में कुछ है जो उन्हें परेशान कर रहा है। पिछले केस को देखकर एड और लॉरेन को लगता है कि ये केस भी वैसे ही होगा, लेकिन कैरलिन उनसे कहती है कि उनकी पांच बेटी को कोई चीज सता रही है तो वो एक बार जरूर देखने आए। लॉरेन की भी एक बेटी होती है जिस कारण वो उनके घर आने को तैयार हो जाती है। दोनों जब कैरलिन और रॉजर से मिलते हैं तो लॉरेन उन्हें कुछ अलग तरीके से देख रही होती है और फिर लॉरेन उनके बच्चों से भी मिलती है। हालांकि इस बार भी लॉरेन उन्हें कुछ अलग तरीके से देख रही होती है। कैरलिन उन्हें बताती है कि उन्हें यहाँ पर हमेशा कोई गंदी सी बदबू की स्मेल आती है, जिस पर एड कहता है कि गंदी बदबू से मतलब हो सकता है कि शैतानी हरकत का लेना देना हो। दरवाजा को बंद होता हुआ देख रॉजर उन्हें बताता है कि ये दरवाजा रात भर अपने आप तीन बार बजता रहता है, जिस वजह से उन्हें ये दरवाजा बंद करना पड़ा।
हालांकि एड का मानना होता है कि इसे कभी कभी क्रॉस का अपमान माना जाता है, the Father, the Son and the Holy Spirit. वो लोग बताने लगते हैं कि सुबह सुबह उनके गार्डन के बाहर चिड़िया मरी हुई पाती है और कि कैसे उनकी सारी घड़ियां भी ठीक तीन सात पर बंद हो जाती है। वहीं पर लॉरेन को उनकी फैमिली फोटो मिलती है जो उन्होंने किसी बीच पर खिंचवाई थी। कैरलिन उन्हें वहीं रखी अलमारी को दिखाती है जो इस घर पर पहले से ही मौजूद थी और कि कैसे स्टोरेज रूम पर भी ऐसे कई सामान रखे हुए हैं जो पहले से थे। नीचे जाने पर लॉरेन को उन सभी दर्दनाक हादसों की आवाज सुनाई देने लगती है जो यहाँ घटी थी और एड को बताती है कि यहाँ कुछ बहुत बुरा हुआ था। एड फिर कैरलिन के हाथ पर निशान को देख उसके बारे में पूछता है, जिस पर वो इसे किसी आयरन की कमी को बताती है। इतना होने के बाद उन्होंने शिफ्ट क्यों नहीं किया पूछने पर रोजन कहने लगता है कि उन्होंने अपना सारा पैसा इस घर को खरीदने पर लगा दिया था और सात लोगों को कौन अपने घर पर रखना चाहेगा, जिस कारण उन्हें उनकी मदद लेनी पड़ी। एड फिर जितनी भी घटनाएं अभी तक घट चुकी है उन सभी की बातों को रिकॉर्ड करने लग जाता है। वहीं लॉरेन अप्रैल से बात कर रही होती है और उसके दोस्त रोरी के बारे में पूछती है। अप्रैल उन्हें अपना खिलौना देती है ताकि वो उसे देख सके। लॉरेन खिलौने को देख कुछ देर बाद उसे पीछे रोरी की एक झलक दिख जाती है। थोड़ी देर बाद बाहर आकर लॉरेन जगह को देखने लगती है कि वहाँ पर फिर एड भी आ जाता है। लॉरेन को फिर कुछ आवाज सुनाई देने लगती है। जब वो पीछे मुड़ती है तो उसे किसी का पैर हवा में दिखता है, लेकिन एड को वहाँ पर कोई भी नहीं दिख रहा होता है। एड फिर रॉजर और कैरलिन से कहने लगती है कि उन्हें इस घर को झाड़ फूक करना होगा। ये सुन कैरलिन तो यहाँ से निकलने को बोलती है, जिस पर एड साहब बोलता है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लॉरेन उन्हें उस काली परछाई के बारे में बताती है जो इस घर और जमीन से हावी हो रखी है और ये काली परछाई उसने घर में घुसते वक्त ही देख लिया था और दूसरी बार उनकी बेटी के पीछे, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो कहाँ जाएंगे क्योंकि ये परछाई उनके परिवार से जुड़ चुकी है। लॉरेन कहती है कि इस जगह पर कई सारी आत्माएं हैं, लेकिन एक आत्मा ऐसी है जिसके अंदर कई नफरत भरी हुई है और झाड़ फूक करने के लिए उन्हें जांच करके सबूत तैयार करने होंगे। उसी रात एड लॉरेन को बताता है कि उन्होंने जो रिकॉर्डिंग करी थी उसमें कैरोलिन की आवाज आई ही नहीं है। लॉरेन को पता चलता है कि 1863 में ये फार्म हाउस जिसे बनवाया था उसने बैतसेबा शर्मन नाम की औरत से शादी करी थी, लेकिन उनका बच्चा होते ही सात दिन बाद बैतसेबा ने अपने बच्चे की बलि शैतान के नाम कर दी और खुद को पेड़ के पास जाकर शैतान के लिए चाहत जाहिर की और जमीन पर कब्जा करने वालों को श्राप दिया और खुद को लटका कर सुसाइड कर लिया और समय था सुबह के ठीक तीन बजकर सात मिनट का, जिसके बाद वहां पर कोई भी आया या फिर रहना चाहा, बैतसेबा चुड़ैल ने उन सभी को कैसे भी करके मरवा दिया, जिसमें रॉरी भी होता है। यहाँ तक कि जमीन के हिस्से करने के बाद भी चुड़ैल ने किसी को नहीं छोड़ा। अगले दिन एड और लॉरेन कैरलिन के घर में सबूत इकट्ठा करने के लिए कैमरा लगाने लग जाते हैं और रात होते होते कुछ हरकत होने लगती है, जैसे बेसमेंट का डोर अपने आप ही खुल जाता है। एड और लॉरेन कैमरा रिकॉर्डर लेकर नीचे की ओर बढ़ते हैं, पर कोई भी उनके सवालों का जवाब नहीं दे रहा होता है। लॉरेन को कुछ महसूस हो रहा होता है पर कोई भी उनका जवाब नहीं देता। ऊपर आते आते दरवाजा अचानक से ही बंद हो जाता है। ये देख सभी की आंखें फटी हुई होती है। वहीं police officer Brad assistant Drew से कहने लगता है कि शायद दरवाजे को किसी ने धक्का मारा होगा। अगले दिन जब लॉरेन कपड़े निकाल रही होती है तो अचानक परछाई में वहाँ कोई खड़ा हुआ होता है और वो पर्दा ठीक कैरलिन के कमरे में जाता है, जिसके हटते ही वहाँ हमें फिर चुड़ैल दिखती है। उसी कमरे में सोई कैरलिन के हाथ पर खरोच का निशान बन जाता है। अचानक कैरलिन ऊपर उठकर फिर चिल्लाने लगती है और तभी बैतसेबा चुड़ैल वहाँ आ जाती है, जो उसके मुंह के अंदर खून डाल देती है। लॉरेन जब वहाँ पहुंचती है तो कैरलिन अपनी तबीयत बिल्कुल ठीक बताती है। रात होते होते सभी थक कर बैठे होते हैं। ब्रैड कॉफी लेने के लिए किचन में जाता है, जहां उसे बाहर से कुछ आवाज सुनाई दे रही होती है और तभी उसे अंदर से एक नौकरानी की आत्मा दिखती है। ब्रैड अंदर की ओर देखने जाता ही है कि तभी वो अचानक से उसे डरा देती है। जब सब वहां देखने आते हैं तो वहां पर कोई नहीं होता। वहीं सिंडी नींद में होकर अपने आप ही कमरे की ओर बढ़ रही होती है, लेकिन सबूत पाने के लिए वो उसे जाने देते हैं। सब जब अंदर की ओर आते हैं तो उन्हें वहां सिंडी कहीं भी नहीं दिखती है। तभी एड ब्रैड को यूवी लाइट लाने को कहता है। यूवी लाइट की मदद से एड को दिखता है कि प्रिंट्स के निशान अलमारी के अंदर जा रहे होते हैं। एड जब अलमारी को खोलता है तो उसे वहीं पर सिंडी बेहोश हालत में मिलती है। लॉरेन जब वहां देखती है तो उसे पता चलता है कि रोरी वहीं छुपा करता था और तभी उसे वहां पर वो रस्सी मिलती है जिससे बैतसेबा चुड़ैल ने सुसाइड करा था। कि तभी लॉरेन नीचे गिरने लगती है और सीधा बेसमेंट में जा गिरती है। लॉरेन फिर खिलौने को लेकर रॉरी को देखने लगती है, जहां वो पीछे ठीक उसकी माँ को उसे मारता हुआ देखती है और लॉरेन से कहती है कि उसने मुझसे ये क्या करवा दिया। लेकिन जब वो पीछे मुड़ती है तो वहाँ कोई नहीं होता कि तभी अचानक से वो औरत वहाँ आ जाती है जो कहती है कि चुड़ैल ने मुझसे ये सब करवाया था। लॉरेन फिर इधर उधर देखने लगती है कि अचानक उस चुड़ैल की लाश वहाँ आ जाती है जो धीरे धीरे घूमकर लॉरेन के पास आ रही होती है। वो चुड़ैल फिर लॉरेन के लॉकेट को खींचने लगती है और लॉरेन खुद को बचाकर ऊपर की ओर आ जाती है और एड को बताती है कि उस चुड़ैल ने माँ को वश में करके अपने बच्चे को मार दिया था और ठीक वो ऐसा कैरलिन के साथ कर रही है। तभी वहाँ रखे सभी क्रॉस नीचे गिरने लगते हैं और एक बुरी शक्ति नैन्सी के बाल को ऊपर उठाने लगती है। अचानक नैन्सी उड़कर सीधा खिड़की पर जा बसती है और वो चुड़ैल अपनी ताकत से उसे हवा में इधर उधर फेंकने लगती है, लेकिन लॉरेन कैंची से नैन्सी के बाल ही काट देती है और ये सभी घटना ड्रू कैमरे में रिकॉर्ड कर लेता है और तभी पूरा परिवार इस घर से दूर जाने लगता है जो बिल्कुल सुरक्षित नहीं है। लॉरेन को अपनी बेटी की आवाज सुनाई देने लगती है जो उसे सीधा झील के पास ले जाती है, जहां वो पानी में अपनी बेटी की झलक को देखती है और ये सब वो चुड़ैल कर रही होती है। लॉरेन सीधा अपने घर फोन करके पूछती है और उसे पता चलता है कि उसकी बेटी बिल्कुल ठीक है और एड को बताती है कि वो चुड़ैल उन्हें चेतावनी देने की कोशिश कर रही है। सभी सबूतों को लेकर एड और लॉरेन फादर गॉर्डन को दिखाते हैं जो उन्हें झाड़ फूक करने की इजाजत देंगे। हालांकि वो परिवार चर्च के मेंबर नहीं होते, जिस कारण मंजूरी में दिक्कत आ रही होती है, पर फादर गॉर्डन कहने लगते हैं कि वो वेटिकन्स वालों को मनाने की कोशिश करेंगे। वहीं एड और लॉरेन के घर पर वो चुड़ैल लॉरेन के लॉकेट के जरिए उनकी बेटी पर हमला शुरू कर देती है। जूडी जब नीचे आती है तो उसे विचक्राफ्ट में एनाबेल डॉल नहीं दिखती। अंधेरा धीरे धीरे फिर होने लगता है और डर के मारे वो खुद को एक कमरे में बंद कर लेती है, जिसके दरवाजे पर बार बार कोई हमला कर रहा होता है। और तभी वहाँ की लाइट भी चले जाती है और ठीक पीछे वो चुड़ैल एनाबेल डॉल को हाथ में लिए बैठी हुई होती है। तभी एनाबेल डॉल पीछे मुड़कर उसी को देखने लगती है। जूडी चिल्लाते हुए अपनी नैना को बुला रही होती है, लेकिन वो भी दरवाजे को खोल नहीं पाती। इतने में एड और लॉरेन घर आ जाते हैं, जहाँ वो अपनी बेटी को फंसा हुआ पाते हैं। इससे पहले वो चुड़ैल अपनी शक्तियों से उनकी बेटी को कुछ करती, इतने में एड अंदर आके अपनी बेटी को बचा लेता है। वहीं रॉजर जब आता है तो उनकी बेटी से उसे पता चलता है कि कैरलिन क्रिस्टिन और अप्रैल को लेकर कहीं चले गई है। रॉजर एड को फोन करके उसे ये सारी बातें बताने लगता है। लॉरेन को पूरा भरोसा होता है कि वो उसी घर में उन्हें लेकर गई होगी ताकि वो उन्हें मार सके। एड फिर रॉजर को जल्दी से उसे अपने घर में जाने को कहता है।
एड और लॉरेन पुलिस ऑफिसर ब्रैड के साथ उसी घर की ओर आते हैं जहां पर रॉजर और ड्रू कैरलिन को रोकने में लगे हुए होते हैं। सभी मिलकर फिर कैरलिन को घर से बाहर लेकर जा रहे होते हैं, पर उस चुड़ैल ने उस पर इतना कब्जा कर लिया होता है कि उसके बाहर जाते ही वो चुड़ैल कैरलिन को मार देगी। तभी वो चुड़ैल अपनी शक्तियों से कैरलिन को खींचकर ठीक बेसमेंट की ओर नीचे ले जाती है और वहीं उसको हवा में इधर से उधर फेंकने लगती है। ड्रू फिर क्रिस्टीना को गाड़ी में बैठाकर अप्रैल को ढूंढने चला जाता है। वहीं बेसमेंट में सभी पोसेस्ड हुई कैरलिन को रोकने में लगे हुए होते हैं, लेकिन वो तो उन्हीं की हड्डियां तोड़ रही होती है और तो और वो उस पुलिस वाले के कान को भी खा जाती है। तभी कपड़े की मदद से वो उसे पकड़ लेते हैं और एक चेयर में बांधने लग जाते हैं। अब इस चुड़ैल को रोकने के अलावा एड और लॉरेन के पास झाड़ फूक करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं होता है, क्योंकि चुड़ैल ने कैरलिन पर पूरा कब्जा कर लिया होता है। तभी एड झाड़ फूक की प्रतिज्ञा शुरू करने लगता है और चुड़ैल इतने गुस्से में आ जाती है कि एड के हाथ से होली वाटर ही गिर जाता है। ऐसा होता हुआ देख एड की तो मानो बिल्कुल फटी हुई होती है। तभी चुड़ैल अपनी शक्तियों के इस्तेमाल करके सभी चिड़िया के जरिए खुद को बचाने में लग जाती है। झाड़ फूक इतना खतरनाक हो रहा होता है कि रॉजर को भी डर लगने लगता है कि, कि वो अपनी बीवी को खो ना दे, लेकिन लॉरेन रॉजर को समझाती है कि वो अभी उसकी आत्मा के लिए लड़ रहे हैं। एड फिर जीसस फरिश्तों के नाम पर चुड़ैल को बाहर आने का हुक्म देता है और तभी हमें बैतसेबा का चेहरा दिखने लगता है। कुछ देर तक एड आबरा का डाबरा बड़बड़ा रहा होता ही है कि तभी चुड़ैल बिल्कुल शांत हो जाती है और देखते ही देखते खुद को चेयर के साथ हवा में उड़ाकर उल्टी दीवार पर सटक जाती है। ये देख मानो सभी के पैरों तले जमीन ही खिसक जाती है और तभी कैरलिन भी नीचे गिर जाती है और सब उसे संभालने में लग जाते हैं, पर वो चुड़ैल अभी भी एड को अपना शिकार बनाई हुई होती है। पोजेस्ड हुई कैरलिन चुड़ैल के अवतार में हंसने लगती है और रॉजर से कहती है कि वो कब की चली गई है और तुम सब मारे जाओगे। वहीं ऊपर ड्रू अप्रैल को ढूंढने में सफल होता है और चिल्लाकर सबको बताने लगता है, जो नीचे बैठ चुड़ैल भी सुन लेती है और सीधा अपने हाथ में सीजर लिए वहीं की ओर भागने लगती है। लॉरेन सीधा ऊपर की ओर भागती है और वहीं वो चुड़ैल अप्रैल को पकड़ लेती है। छेद के अंदर ना तो रॉजर जा पा रहा होता है और ना ही एड। इससे पहले वो चुड़ैल बच्चे को मारती तभी एड चिल्लाकर कहता है बैतसेबा, और बोलता है कि ईश्वर की ताकत से मैं तुम्हें नरक में जाने का हुक्म देता हूँ। एड रॉजर को अपनी बीवी का हौसला बढ़ाने को कहता है और ऊपर से लॉरेन कैरलिन को उसके खूबसूरत परिवार की खूबसूरत झलक दिखाकर उसे उस चुड़ैल से लड़ने को कहती है और तभी कैरलिन उस चुड़ैल को अपनी परिवार की ताकत से हरा देती है और चुड़ैल ने जो खून उसके मुंह के अंदर डाला था वो सब निकल जाता है और सब कुछ बिल्कुल ठीक हो जाता है। वहीं बाकी लड़कियां भी वहां आकर एक दूसरे से मिलते हैं और परिवार एक हो जाता है। अप्रैल फिर लॉरेन का लॉकेट लाकर वापस उन्हें दे देती है और पेरन परिवार उस चुड़ैल से भी मुक्त हो जाता है। एड और लॉरेन फिर उस खिलौने को लेकर अपने विचक्राफ्ट के सामानों में रख देते हैं, जो कुछ देर बाद ही अपने आप चलने लगता है। लेकिन इस घटना के ठीक एक साल बाद एड और लॉरेन अपनी बेटी का ख्याल रखने के लिए एक बेबी सीटर को रखते हैं, जिसकी दोस्त अपने मरे डैड से बात करने के लिए एनाबेल डॉल के बॉक्स को खोल देती है। देखते रहिए इस सीरीज का अगला भाग।